नमस्कार दोस्तों मैं अर्श वारोल आपका स्वाग्द करता मारे वॉट्फट चनल में तो हमेश्चा की तरह हम आपको कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स बताते रहते हैं जो बिल्कुल नए आते हैं जिनको आप बाहए करके एक अच्छा कसर 10 गुना 20 गुना तक का प्रॉ या फिर आप सर्च करके जॉइन कर सकते हैं तो आज हम आपके साथ शेर करेंगे हैं पांच ऐसे कोईंट्स जो आप डिप में बाय कर सकते हैं और आपको बहुत ज्यादा प्रॉफित होने वाल है विल्कुल ऐसे हमने 4-5 दिन पहले कुछ कोईंट्स आपके साथ शेर किये मार्केट डंप होने से पहले तो आपने बहुत अज़ा प्रॉफिट बुक किया है तो अभी दुबारा से मौका आ चुक है तो इस वीडियो के इसी तरीके से देखते रही है अभी से लाइक करते हो और हमारी चैनल वाल फेट को सब्सक्राइब करके बहले लेकर दबाले च असपास और इसकी जो एक सपोर्ट है बहुत ही ज़्यादा स्रॉंग है 42,000 डॉलर के असपास एक चीस मैंने आपको पहले ही टेलिग्राम पर बताई थी तो आप यहां भी चेक कर सकते हैं कि एक्चल में इसका RSI जो है वो ओवर सेलिंग शो कर रहे है अब यह 30 के आसपास उसके बाद यह बांस बैक लेते हैं लेकिन अब यह 34, 35 के आसपास चल रहे है और पूरी उमीद है कि अगर 30 टच करेगा या फिर नहीं भी टच करेगा तब भी उपर को बांस बैक ले सकता है तो RSI आप हमेशा देख सकते हैं ओवर सेलिंग होने के बाद एक ही पॉइंट ह होता है वो है उपर जाना तेकंड तिंग यह है कि अभी 42,000 डॉर के आसपास इसकी सपोर्ट है लेकिन यह 44, 46 के बीच में चल रहे है तो इससे कहा कि जो मोमेंटम है वो स्लो डान होता जा रहे है और यह उपर की तरफ को रैली ले सकता है करीब 47,000 डॉर तक यूँकि इसक कोईन बेस अपना खुद का कोईन के नाम से कोईन लेकर आ रहे है इसी के साथ आप एक चीज़ या नोटिस करोगी जो हम बहुत लंबे समय से वेट करें थे कि 200 में और 50 में दोनों क्रॉस करने वाले और आज हमने यह देख लिया दोनों क्रॉस हो चुके है जनरली जब यह लास्ट आम हमने आपके साथ इथेरियम डाइमर शेयर किया था तो वहां कुछ लोगों ने सिरफ 5 डॉलर लगा कर 100 डॉलर, 500 डॉलर बनाये थे अभी वैसा ही मौका आ चुका है हाला कि मैं कोई financial advice नहीं देता लेकर आप यहां देख सकते हैं जो DDOX कोईन है यह बाइने smart chain के उपर बिल्ड किया गया है और आपको यहां private sale में coins मिल जाएंगे एक BNB के बदले में करीब 800 million DDOX coins मिल जाएंगे तो यहां आपको करीब 42% तक का bonus मिल सकता है, pre-sale फिर DX sale होने वाली है तो यहां आपको 720 million DDX coin मिलेंगे, pancake swap के उपर launch आने वाला है 16 September को, तो यहां events आप यहां देख सकते हो, 11 September को है, जो अलरड़ी जा चुक है, 14 September को DX के उपर sale, इसके बाद है 16 September जो 2-3 दिन के बाद है, pancake swap के उपर listing है, तो और भी ज्यादा pump आने वाला है, तब आपको एक BNB के बदले में 620 million DDOX coins मिलेंगे, अभी अगर आप इनको buy करोगे तो आपको बहु पूरा वीडियो भी लाकर दूँगा, तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ fundamentally strong tokens के बारे में, जो 5 हम discuss करने वाले हैं, जो dip में आ चुकी है, और dip में buy करने चाहिए अभी, तो सबसे पहला coin है, ICP अभी बाइंग रेंज में आ चुक है, क्रीब आपको 50-51 dollar के आसपस मिलेगा, तो इसको आप buy कर सकते हैं क्योंकि इसके भी events आने वाले हैं, next token है XLM, 0.3 dollar के आसपस अभी चल रहे है, actual में जो stellar network के ऊपर assets हैं, वो और भी ज़्यादा बढ़ाई जा रहे हैं, और इसकी जो activities हैं on chain वो बढ़ती जा रहे हैं, deck states और volumes बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, आप Tron को buy कर सकते हैं, क्योंकि इसी वीक Tron का event आ रहे हैं, अल्रेडी Tron ने बहुत अच्छे gains दी हैं, लेकिन अभी ये totally bullish चल रहे हैं, चौते coin की बात करें तो ये avalanche, इसको आप 50-51 dollar के आसपस buy कर सकते हैं, तो इसमें भी बहुत अच्छे gains आपको देखने को मिलेंगे इसके जो भी updates आ रहे हैं, वो मैं Telegram के उपर अल्रेडी बहुत सी share कर चुका हूँ, तो ये totally bullish coin है इस वक्त भी, next coin की बात करें तो है FTM, FTM भी बहुत पर बता चुका हूँ, लेकिन अभी buying range में है, इसको आप अभी buy कर सकते हैं, बहुत अच्छा profit दे सकता है, strong project है, तो य Atom coin मैंने आपको पहली बताया था, अभी भी बहुत ज़्यादा bullish चल रहा है, Avalanche मैंने आपको पहली बताया था, अभी बहुत अच्छा profit दिया, तो इस तरीके से मैं regular basis पर कुछ ना कुछ coins share करता रहे, तो हमारे Telegram के उपर या फिर YouTube के उपर, तो आप इसी तरीके से हमार अच्छा profit दे सकता है, तो इस वीडियो को लाइकन शेयर करते हैं हमारे चैनल, वाफरेट को सब्सक्राइब करके बहले अगर दबाल लिजे, ताके अब तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचें, stay tuned, वाफरेट signing off.